रियालिटी शो इंटू दा वाइल विद बैर ग्रिल्स में इस साल एक और बॉलिवुड अक्टर अजय देवगन नजर आने वाले हैं पिछले साल इस शो में सुपर स्टार रजनी कांथ और अक्षय कुमार जैसी हस्तिया नजर आई थी अब अजय देवगन को हिन महासागर में एक साहसिक यात्रा का अनुभाव करते वे देखा जाएगा जिसमें वो शार्क और प्रती कूल मौसम की स्थिती का सामना करते वे दिखाई देगे अजय देवगर ने हिन महासागर के सबसे खराब स्थिती वाले दूइपों में जिवित रहने के लिए वास्तिविक जीवन के रोमांच की अपने शूटिंग के अनभाव के बारे में खुल कर बात की उन्होंने कहा कि इन दा वाइल्ड के साथ मेरा पहला अभियान है मैं आप से कह सकता हूँ कि ये बच्चों का खेल नहीं है मेरे पिता एक आक्शन डिरेक्टर थे और भारती उद्द्योग में मेरे 30 साल के करियर के दौरान मुझे आक्शन करने का सौभागे मिला है मैंने कई खतरनाक आक्शन सीन किये हैं पर ये उन सबसे अलग है मुझे खुशी है कि ये अफसर मेरे पास आया इसने मुझे अपने कमफर्ट जोन से बाहर निकलने में मदद की अजय देवगर ने बताया कि बैग रिल्स को एक विशेश सलाम जो प्रकृती के साथ एक बहुत जरूरी संबन तलाशने और विक्सित करने के लिए लाखों लोगों को प्रेरीत कर रहे हैं और निश्चित रूप से उन्हें जंगल में सुरक्षित रखने के लिए बूके जंगलों से लेकर समुंदर की गहराई तक बैग रिल्स ये सब जानते हैं बैग रिल्स इस शो के लिए अजय देवगन के साथ अपने जुडाओं और उनके साथ अपनी यातरा पर कहते हैं कि अजय देवगन को जंगल में ले जाना और उनके साथ एक साहसी कारे करना मज़ेदार था रेकिस्तानी दूइपो पर जीवित रहना हमेशा कठिन होता है ये अविश्वस्नी रूप से काम के प्रती इमंदार है और वो उस इमंदारी को महत्वे देते हैं